हलो इस्टूडेंट बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने परिवार पीवीर इस्टेडी में मैं राज कुमार आपकी अपनी कलाफ ले करके उपस्तित हूँ कलाफ 10 के अंसी आटी मैथ पहला चैप्टर होगा आज साथियों यह आपकी नई बैच होगी यूटूब प सबसे पहले मैं आपको कुछ महत्तो फूर्ट बताना चाहता हूं जैसे आप जानते हैं अगर हमें वर्थडे मनाना है तो क्या करेंगे ध्यान से समझना हम केक लाएंगे और भी कुछ सजाने वाले सामान लाएंगे चौकलेट और जो भी चीज उसमें मतलब हमें यूज कर लिए उसके बाद फिर हम सामान लाने चले गए हैं ऐसा थो नहीं होता है ऐसा होना भी नहीं चाहिए अगर सहर किसाधी की बात है तो गैस्ट हाउस वाले को पहले से ही सुचित कर दिया जाता है और सारी तयारियां कर दिया जाती ही मतलब बुक कर दिया जाता है तो कुछ वैसे ही इसमें भी करना है इसमें कैसे इसमें जैसे हमें पहला अध्या पढ़ना है तो पहले हमें तयारी हैं ये करना होगा कि जो हमें चैप्टर पढ़ना है जिसका नाम है वास्तविक संख्या इंगलिस में रियल नंबर बोलेंगे पहले हमें उसके बारे में तयारी करना होगा कि प्रकृतिक संख्या क्या है पुर्ड संख्या क्या है पुडांग संख्या हैं क्या होती है सम संख्या है भी सम संख्या है भाज या भाज ये सब हमें आनी चाहिए पर्मिय आ पर्मिय संख्या है तब हम वास्तिविक संख्या पढ़ेंगे बाद में यूकलेट भी भाजन पर मिये बढ़ेंगे ठीक ना इसलिए कलास को ध्यान पूर्बक देखना और पूरा देखना बहुत मज़िदार कलास होगी आपका exercise question भी करवाया जाएगा लेकिन पहले आप मतलब तो समझो न देखिए student पहले आपको ये सब सीखना होगा इस सब भी वास्तिविक संख्या के अंतरगत ही आते हैं रियल लंबर के अंतरगत आते हैं तो नेचुरल से असफ़ष्ट होता है आपके दिमाग में आता होगा पेड़ पौधे नदियां पहाड नेचुरल ना प्रकृतिक जी बिल्कुल वैसे ही मतलब ऐसी संख्याएं जिने हम महसूस कर सकें फिल कर सकें गिन सकें वो प्रकृतिक संख्याएं कहलाती है इसकी दूसरी परिभासा ऐसे भी दी जाती है कि वो संख्याएं जिने हम गिन सकते हैं वो प्रकृतिक संख्याएं कहलाती हैं जैसे मैं बोलूँ कि हमारे हाथ में 5 अंगुलियां है तो आप ऐस इसे तो नहीं शुरू करोगे या फिर माइनस में नहीं शुरू करोगे तो ऐसे समझ लो जिन संख्याओं को हम गिनते हैं वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं पारिभासा मैंने कई तरह बता दिया आप फिर पीछे करके वीडियो को सुन लीजिए और लिख लीजिए उधारण के लिए इसके एक्जामपल हो जाएंगे अगर तो उधारण आप लिखोगे वान टू थ्री फोर डैश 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 अनन्त तक इंफानाइट कोई लिमिट और नहीं कहां तकве अगला कहरा कि पूर्ण संघ्या पूर्ण संध्या को इंगलिस में होल नंबर कहा जाता है करना मतलब पूर्ण संख्या मतलब पूरी तरह से जो पूर्ण हो जाahh कैसे देखो प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में जब हम सुनने को सामिल कर लेते हैं तो इस तरह से बनी संख्याएं वो पूर्ण संख्याएं का लाती है बस सूनने के बिना तो सब अधूरा है सूनने के बिना आप कहां तक पढ़ सकते हो गिंति केवल नाइन तक पढ़ सकते हो बस उसके आगे नहीं जा सकते हो टेन बनेगा नहीं सूनने के बिना ठीक ना बात नहीं पढ़ सकते हैं पूरी तरह से इसका बिस्तार रूप जाएगा पहले सुन की जब खोज नहीं हुई थी तब मैथ बहुत लिम्टेड ही थी एक परकार से आगे देखो पूर्ड संख्याएं किसे कहते हैं इसकी परिभासा कैसे लिखोगे डेफिनीशन प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में सुनने को सामिल कर लेने पर बनिक संख्याएं पूर्ड संख्याएं कहलाती हैं प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में सुनने को सामिल कर लीजिए बस ये 0,1,2,3 मतलब प्रकृतिक संख्या रहेंगी लेकिन 0 को मिला लो आगे बस य । यह व्यसकर पूर्ण संख्या है। इसक्ति अलामा साथिवाता है। नॉम्पटी इंटीजर नमबर को बोलते हैं। पूड़ांक। पूड़ांक के बारे में आप फिर प्लस 2 होता है फिर प्लस 3 होता है फिर इधर साइड में देखो तो माइनस 1 इधर देखो माइनस 2 यह माइनस 3 ऐसे ऐसे होता है तो यहाँ पर यह समझो कि इस संख्या रेखा पर जितनी संख्या दाहिनी साइड है वो प्लस है जो माइनस है इसकी परिभासा आप ऐसे दे कि सभी संख्याएं पुडांग संख्याएं कहलाती हैं क्योंकि यह माइनस वाला भी इधर अनंत तक बढ़ता जाएगा इसकी कोई लिमिट नहीं होगी कहा तक जाएगा तीन के बाद करके पुडांग संख्याएं बनती हैं तो यह आपको कंसेप्ट आना चाहिए उसके बाद 10 में टाप करने से आपको कोई रोंक नहीं सकता है आप से निबेदन यहीं होगा कि आप लोग अपने दोस्तों को खूब क्लास सेयर करिए जितने भी आपके मित्र 10 में पढ़ने वाल से पुई परकार कि आपको प्रैसाह नियाल नमबर दिया के आप लेक्त क्लाकर करिए पहले नमबर पर वर्टसप कर सकते हो दूसरे पर नहीं कर ना अगला देखिए दोस्तों अगला है समसंख्या एं शमसंख्या को इंगल्यस में उदेल नमबर बोलते, अरे उसके बाद पूरी तरह फिर नहीं करती हैं, वो भी समसंख्याएं कहलाती हैं, लेकिन हम इसको नहीं मानते हैं, ऐसा इसलिए, क्यूं? क्यूंकि आपको आगे चलके समस्या होगी जब बड़ी-बड़ी संख्याएं होगी, तब फिर आपको भाग दे के काटने में दिक्कत होगी, मतलब परिभासा तो सही है, लेकिन प्राव्लम होगी, इसलिए आप ऐसा कह सकते हो, कि वो संख्या हैं, जिसका लाश्ट डिजिट, यानि कि आंती मंक, जीरो, दो, चार, छे, आर्ट, आदी, आदी नहीं, स्वरी, बस इतना ही, आता है, वो समसंख्या कालाती है, मतलब वो संख् के लिए देखो, अंती मंक देखना, आपको लाश्ट डिजिट, लाश्ट डिजिट इसमें सेबन है, सेबन इन में से कोई भी नहीं है, इसलिए वो समसंख्या नहीं है, बिसम संख्या है, लेकिन अगर इसमें हमने जैसे यह आठ लिख दिया, वैसे यह समसंख्या हो गई, आप मैंने इसमें वन लिख दिया यह फिर भी समसंख्या हो गई लेकिन लाश्ट डिजिट जैसे ही सम होता है वैसे यह फिर से समसंख्या हो गई समझ गए ना यानि लाश्ट का डिजिट अगर 02468 है तो वो समसंख्या कालाती है अगला है विसम संख्याई विसम संख्याई यानि कि ओड नमबर क्या होती है इसी का ज़स्ट अपोजिट जो बच रहीद पांच संख्या उसी को लिखोगे वह संख्याई वो संख्याई जिनका लाश्ट डिजिट वान, त्री, फाइब, सेबन, नाइन होता है वो विसम संख्याएं कहलाती है यानि कि odd number कहलाती है ठीक ना बस आपको सिर्फ संख्या का last digit देखना है last digit इनमें से अगर है तो वो आप समझ जाओ कि समझ की भी समझ है ठीक ना बस सिर्फ last digit देखो जैसे एक example के लिए देख लो यार 98725003 इसका last digit देखो तीन है तीन है जो कि इसमें से देखो विसम वाले में आ रहा ना इसमें से कोई भी एक आना चाहिए तो ये पूरी संख्या क्या है विसम संख्या हो गई गेवल last digit देखना अगर ये संख्या कुछ ऐसी दी होती तो ये sum संख्या का लाती जिए क्यों कि इसके last digit 8 है और 8 जो है वो विसम संख्याओं में नहीं आता ये sum में आता है न तो बात आप समझ गे होंगे इस तरह से जिन संख्याओं में last digit इन में से आता है कोई भी हो sum होती है जिन में इन में से आता है 013 यार इसमें भी 0 लिखाओ इसमें 0 नहीं रहेगा जिरो तो sum वाले में 5 इसमें 5 इसमें ठीक जिसमें 1 35799 last digit वो विसम होगी तो ये हो गई sum और विसम की कहानी आप इने जल्दी से चाप लीजिए और फिर याद कर लीजिए जुबानी आगे बढ़ते हैं अगला जो टापिक है उसको देखना भाजे और अभाजे संख्याएं क्या होती है और हाँ इस कलास को भी लाइक ने क्यों तो जल्दी से कर दो जिससे कि हर एक कलास मिल सके और वीडियो को यूटूब पर कता ही डाउनलोड नहीं करना उपर नंबर दिया गए आगर लिंक नहीं मिल रही तो आप मांग सकते हो लेकिन अगर डाउनलोड करोगे हर दिन कलास तो फिर यूटूब पर आपको देखने को कलाफ नहीं मिलेगी आप ढूनते रह जाओगे तो याद रखना आनलाइन देखना ठीक है कोई समझते है तो आप फोन करके बताना चलिए आगे बढ़ते हैं और चैनल सब्सक्राइब कर लो तुरंद साथियों अगले दो जो टॉपिक हैं वो बहुत महत पूर्ण हैं भाजे और अभाजे संख्या हैं जिने कमपोजिट एंड प्राइम नंबर कहा जाता है सभी जानतों बच्वन में बहुत बार पड़े हो है ना तो यह जान लो भाजे संख्या क्या होती है वो संख्या जिसके दो से अधिक फाइक होते हैं जिसके दो से अधिक गुड़नखंड होते हैं वो भाजे संख्या कालाती है और वो संख्या जिसके दो से अधिक गुड़नखंड नहीं होते हैं वो अभाज संख्या कहलाती है जैसे हमने लिखा है चार ना आप कहोगे कि ये तो फिर अभाज संख्या हो गई क्योंकि इसके दो ही गुड़नखंड है ऐसा नहीं है इसका एक गुड़नखंड एक भी है ठीक हाँ इसका एक गुड़नखंड एक भी है और हमने क्या निकाला है इसके गुड़नखंड की है न देखो गुड़नखंड या फिर इसे एक बात और भी बोल सकते हो जैसे मैं आपको बताऊं इसकी जो डिफिनीशन एक त भाजे होती है इसके अलामा किसी और भी एक संख्या से पूरी तरह से भी भाजे होती है वो भाजे संख्या कालाती है मतलब एक से भी कटेगी पूरी तरह से और खुद से भी कटेगी इसके अलामा किसी और भी एक संख्या से कटेगी तो वो भाजे संख्या कालाएगी जैसे इधर example देख लो, गुड़नखंड वाला आपको थोड़ा लंबा लग रहा था, जैसे मैंने ले लिया 4, अब देखो 4 किस से किस से कटेगी, पहला नमबर तो हर एक संख्या खुद का एक परकार से क्या होती है, भाजक होती है, तो 4 से अगर 4 को आप भाग करोगे तो यह 1 हो गया, इसके आगे अगर हम बात करें, 4 की, तो क्या होगा, इसको हम 2 से भी पूरी तरह से काट सकते हैं, किस से, 2 से, देखो यह, 2 तू जा, 4, तो यह कितना हो गया, मतलब, 2 से भी डिवाइड हो गया अपना पूरी तरह से, यानि यह 2 से भी कटा, 4 से भी कटा, 1 से भी तो हम कह सकते हैं कि जो four है वो two से भी पूरी तरह divide है, four से भी divide है, one से भी divide है, यानि ये एक से भी cut रही और खुद से भी कट रही इसके अलामा एक और संख्या है नहीं कि टू से भी कट रही अता ये भाजे संख्या है समझ गए ना ऐसे याद कर लो ज़्याद अच्छा रहेगा वो संख्या जो एक से कटे खुद से कटे कटने का मतलब यहाँ पूरी तरह कटे सेसफल जीरो आए ठीक है उसके अलामा किसी और भी एक संख्या से कटे मतलब एक से तो कटे ही खुद से भी कटे और किसी और भी एक संख्या से कटे तो वो भाज्य संख्या कहलाती है अब भाज्य की जो परिभासा है इसके ज़ेश्ट थोड़ा सा उल्टा होती है जैसे एक एक जामपल देखो है आपर हमने लिख दिया 13 अब अगर हम 13 की बात करें तो 13 एक से कटेगी और 13 खुद से भी कटेगी मतलब 13 को 13 से ही डिवाइड किया जा सकता है यह 0 आ गया लेकिन क्या यह 1 से और 13 से तो कट गई और भी किसी से कटेगी कोई बताएगा है कोई संख्या जिससे यह पूरी तरह से कम्पलिटली डिवाइड हो जाए आप सोचवन, डिन भर सोचव, रात भर कोई ऐसी संख्या नहीं है जिससे यह कट जाया और नहीं कटेगी किसी और संख्या से है न जैसे सेबन ले लो एक से कटेगा, साथ से कटेगा, बाकी किसी से नहीं कटेगा, यहाँ पर अगर मैं बोलू बारा ले लो तो बाहरा भाया, दो से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, एक से भी कटेगा, हाँ, इसमें एक से मैंने पहले ही कट दिया है, तो ये देखो, चार संख्या से कट रही, पूरी-पूरी, ये देखो, तीन संख्या है, तीन अंग से कट रहा, पूरा-पूर मतलब 2 से ज्यादा हो रहा है लेकिन इसमें 2 से ज्यादा कभी नहीं हो गार है how चाहे जो देखलो 101 लेगा एक 101 101 से कटेपा बस बाख़ी किसी से नहीं कटेगा 47 लेट फर्टी 3 ले लो यह सब्वी आभाज शंख्याय कहला ती है समझ में आ हैं गई हैं नोट कर लो परिभासा मैं बोल रहा हूँ जो उसको लिखो क्योंकि मैं लिख के नहीं दिखा रहा हूँ आपको concept शिखा रहा हूँ आप चाहो तो लिख भी सकते हो वो संख्या जो एक से पूरी तरह से विभाजे हो और खुद से भी पूरी तरह से विभाजे हो इसके अलामा किसी और भी एक संख्या से पूरता विभाजे हो वो सब अभाज संख्याएं का लाती है इसके अलामा वे संख्याएं जो एक से पू नमबर के नाम से भी जाना जाता है इसके बाद है परमिय संख्या और अपरमिय संख्या देखो ये परमिय अपरमिय क्या होता है दोस्तों इसको इंगलिस में रेफनल नमबर बोलते हैं इसको ए रेफनल नमबर बोलते हैं इसको हलके हलके सब्दों में समझ लो आपने अभी तक सिखा होगा कि वह संख्या है जिनको shortfare सिद्ध कर सकते हैं और नि के वागा है बिल्कुल सही जबाब है यह यह जान लो कि वह प्रकार से रेफनल नंबर होती है जिनको आप P.A.P.A.N.Q के फार्म में लिख सको लेकिन P.A.P.A.N.Q फार्म होता क्या है कैसे लिखते हैं इसको जैसे देखो हमें आपके सामने खड़ें एक चस्मा लगाए ना लेकिन हम अगर ये चस्मा निकाल दें तो आप हमें बहुत अच्छे से पहिचा देखे हो ना तो वैसी दसा में आप इंसान को पहचा होगे कौन है दूर से कोई नहीं पहचान पाईगा पास से बहुत अच्छे से नहीं जानता वो नहीं पहचान पाईगा कौन ना चुके धग ज Аदल हो जाएगा ना लोग मास्क लगा लिए लेते हैं सीर्म भेम बांद लिखानी है उसके बाद फिर हम समझ जाएंगे रेफनल है कि नहीं है कैसे देखो जैसे हमने आपको एक संख्या दिया दो तो ये तो इसका चेहरा क्लियर है चुकि इसके ऊपर कोई बावाल नहीं है अब भी दिखाऊंगा बावाल का मतलब क्या है तो इसे आप लिख सकते हो तो अपान वन यानी ये रेफनल नंबर है क्यों क्योंकि ये पी एक नंबर एक नंबर है ये दो ये भी एक नंबर ये इसके बरावर है इसको लिख सकतेूस पर रहो डेख रहो कि अंडर रूट वाला इसको आप हटा नहीं सकते हो किसी भी तरह से कि हटा सकते हो बोलो कोई उपाय है क्योंकि दो जो है ये पूर्ल वर्ग संख्या या फिर गहन पूर्ल गहन संख्या है ही नहीं कुछ भी नहीं है ये तो इसका जो है वर्गमूल पूरी तरह फिर नहीं निकलेगा यानि कि इस पे से रूट का चिन कभी हटेगा ही नहीं आप निकालोगे तो दसामलों में इसका मान आ जाएगा समझ रहो ना तो इस तरह से क्या है यह एक अपर्मिय संख्या है यह एक एरेफनल नंबर है अब कुछ उरी स्टूडेंट अपने दिमाग में यह बसा लिये होंगे कि बैया चलो जिस पे अंडर रूट लगा है वो इरेफनल होती है हाँ जिस पे वर्गमूल लगा जिस पे नहीं लगा वो इरेफनल होती है लेकिन आप गल steep हो अभी ऐसा बिल्कुल नहीं है जिस पे वर्गमूल का चिन लगा होता वो भी रेफनल नंबर कालाती है पर व इह संख्या होती है यह कोई इसका मर्क नहीं मिल गया इसकी गारंटी सर्टिफिकट नहीं हो गया कि वर्गमूल का चिन है तो वही रेफनल ही होगी वो रेफनल भी होती है देखो कैसे उपर देखना बहुत ही मन से समझारा हूँ दिल से और हाँ अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी जगा होगी दया होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में सेयर करना आपको मैं एक बात दिखाने वाला हूँ जो कि लोगों को नहीं बताया जाता है इस समय रातरी के 12 बच कर 54 मिनट हो रहे हैं आप देख रहे होंगे 0054 24 गंटे का टाइम चलता इसमें मतलब हमें एक बजे दो बजे आपके लिए कलास यार रिकार्ड करते हैं आप लोग की थोड़ी सी भी responsibility बनती है कि आप लोग कलास को खूब सारा share करिए दोस्तों में खूब share करिए जादा फिजादा student को जोड़िए ठीक ना चलिए ये रेफनल नंबर अंडर रूट वाला भी होता है कैसे जैसे अंडर रूट 25 लिख दिए न अब कहोगे कि भाईया ये तो इसके बरावर नहीं हो सकता है हाँ नहीं हो सकता सही बात है ये अभी एरेफनल नंबर है लेकिन इसको एरेफनल बनाया जा सकता है जैसे कुछ बच्चे होते हैं कुछ बिगड़े होते हैं कुछ पूरी तरह से बिगड़े होते हैं मतलब बरबाद होते हैं जिसे बोलते हो इसका मतलब यह कि जैसे पढ़ते लिखते नहीं है गुमते इधार उधार घरवालों का कहना नहीं मानते हैं अपने टीचर का कहना नहीं मानते हैं बत्तमीजी करते हैं समझ रहे हैं आप लोगों में से बहुत लोग होंगे ऐसे तो कुछ होते हैं ऐसे जिनको सुधार आजा सकता है घर वाले उनको मार पीट के सुधार देते है टीचर लोग उनको पीटते हैं वो सुधार जाते हैं पढ़ते लिखते हैं फिर अच्छे हो जाते हैं लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनको नहीं सुधार आजा सकता है अगर टीचर मार दिया तो उसको कहेंगे चला रहबा कहां मार बात रस्तम मिलिद बता इत्वा है है ना तो वो टीचर को भी मारेंग रास्ते में अगर ममी पापा मार दिये तो मुबाइल फोर देंगे या फिर कुछ ऐसे भी होते हैं ममी पापा को भी उल्टा उल्टा बोल देते हैं या फिर क्या करेंगे खाना ही नहीं खाएंगे कुल मिलाके मतलब ये कि वो सुधरेंगे नहीं किसी भी तरह से वो नहीं सुधरेंगे न डरेंगे आज के जमाने में ऐसे बच्चे ज़्यादा मिलेंगे तो वही बात मैं यहां बताने वाला हूँ कि यह उस तरह के बच्चे हैं जो नहीं सुधरने वाले हैं मतलब इसमें से अंडरूट कभी हटने वाला नहीं तो अच्छा ताजा साब 5 आएगा 5 बटाएक हो जाएगा अब ये क्या हो गया ये इसके बराबर लिख सकते हो अब ये रेफनल नंबर हो गया लेकिन यहां पर रेफनल नंबर नहीं था समझ गे ना तो ये होता है रेफनल और एरेफनल की कहानी इसको बिश्तरित और रेफनल की कहानी यहीं पर खातम नहीं होती यार इसकी बहुत बड़ी लंबी स्टोरी है इसको बहुत जादा पढ़ने के लिए आपको इसकी एक कलास अलग से करना होगा कमेंट करके बताना तो हम आपको बता देंगे ठीक है कुछ एक्जामपल आपको दे दे रहे हैं रे संख्या है नहीं कर दे पाए आपार्मेय संख्या है इसमें बहुत सारी ऑंदर रूट वाली संख्या होती है इसमें ही और अपैय पर्मिय संख्या है उपक्र प्र रिटली वर्गमूल ना निकले वो सभी आपर्मिय संख्याएं कालाती हैं वो सभी आपर्मिय संख्याएं कालाती हैं लेकिन ऐसा नहीं करना यह अंडरूट छतिफ लिख दो तो यह पर्मिय है क्यों क्योंकि उसका वर्गमूल निकल जाएगा अंडरूट 119 लिख दो उसका होगा या परमिय होगा क्योंकि इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा तो यह थी परमिय अपरमिय की एक छोटी सी स्टोरी सार्टी स्टोरी है ना कैसी लगी आपको जल्दी से नोट कर लो वीडियो का स्क्रीन साथ ले और डेली ये कलास 8 बजे से चलेगी मैं बार बार बोल रहा हूँ वीडियो को यूटूब पर डाउनलोड कता ही नहीं करना अगर आप इसे यूटूब पर डाउनलोड करोगे तो फिर वही आपको कलास नहीं मिलेगी इसलिए आप यूटूब पर ही देखो लेकिन आनलाइन बार बार इसलिए Ale CayENT वूट उलेगी आपको यूटूब इसलिए यूटूब बएसा प्राइखो पर बार डा हूटूब जवटूब रहान वही आपको